चलो कल के क्लास में Young's double slit experiment बताए थे, वहाँ तक तो क्लियर है। ऑल्टरनेटिव ब्राइट और डार्क फ्रिंजेस फॉर्म किया था स्क्रीन पे। आज उसका मैथमेटिकल एनालिसिस जानेंगे। इंटरफेरेंस बता दिया था कि superposition of two light waves having constant phase difference, ठीक, moving in the same direction with same frequency, they superpose on each other, resulting the variation of intensity becoming maximum at some point and minimum at other point. तो जहां पे मैक्सिमम होता था वो कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस को फॉर्म कर रहा था, और जहां मिनिमम था वो डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस को। तो यहाँ पर कुछ टर्मिनोलॉजी सीखना है सुपरपोजिशन में कि जैसे हम लोग डिस्प्लेसमेंट के इक्वेशन को y1 y2 इस तरह से वेव को रिप्रेजेंट करेंगे, ठीक। और जब सुपरपोजिशन होगा तो रिजल्टेंट डिस्प्लेसमेंट जो होगा इंडिविजुअल डिस्प्लेसमेंट का सम हो जाएगा, क्योंकि प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन को ओबे करता है। अब इसमें कुछ टर्मिनोलॉजी सीखना है। जैसे हम लोग फेज की बात करते हैं तो हम लोग यहाँ पर डिस्प्लेसमेंट के इक्वेशन को जब लिखेंगे तो y is equal to, मान लो हमने लिखा एक example, y is equal to a sin omega t लिखा, और फिर इसमें सम एडिशनल फेज फाई, तो ये ऑलरेडी ये टर्म पूरा फेज कहलाता है। तो फेज का मतलब क्या होता है? तो ये जो आर्गुमेंट, आर्गेंट, साइन और कॉस का होता है किसी डिस्प्लेसमेंट के इक्वेशन में, वो फेज को रिप्रेजेंट करता है, जिसमें ये फाई इनिशियल फेज है। अब इनिशियल फेज को हम लोग इपॉक भी कहते हैं, E P O C H। इसका मतलब फेज किसी भी ऑसिलेटिंग पार्टिकल का एक ऐसा क्वांटिटी है जो उस पार्टिकल के पोजीशन को बताता है, डायरेक्शन ऑफ मोशन को बताता है। और एट इनिशियल टाइम उसको हम लोग कहते हैं इनिशियल फेज और इपॉक, ठीक। तो ओमेगा टी हमारा क्या होगा? फेज कहलाएगा, और omega t plus phi total phase है और फाई इनिशियल फेज कहलाएगा।
दूसरा क्वांटिटी आ जाता है फ़ेज़ डिफरेंस। तो मान लो यहाँ पर एक हमने वेव इक्वेशन लिखा, y1 is equal to A amplitude लिया, साइन ओमेगा टी लिखा, और y2 ले लिया सेम एम्पलीट्यूड और यहाँ पर omega t plus pi by two लिखा। इसका मतलब ये omega t suppose phi one है और ये हमारा फाई टू है। तो phi two minus phi one यदि हम निकालेंगे तो omega t plus pi by two में ओमेगा टी सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो ये फ़ेज़ डिफरेंस को रिप्रेजेंट करता है और ये डेल्टा फाई से रिप्रेजेंट होगा। ठीक है, तो दोनों के आर्गुमेंट, दोनों के साइन का एंगल जो होगा उसको, या कॉस का एंगल जो होगा उसका डिफरेंस फ़ेज़ डिफरेंस को रिप्रेजेंट करेगा। नेक्स्ट क्वांटिटी है, ये देखो लिखा y1 a1 sine omega t, y2 a2 sine omega t plus phi, तो फ़ेज़ डिफरेंस क्या आ गया, omega t plus phi minus omega t, phase difference phi, जो डेल्टा फाई से रिप्रेजेंट होगा। पाथ डिफरेंस का मतलब होता है डिफरेंस इन पाथ, जो कोई भी दो वेव किसी पॉइंट पर मिल रहे तो उनका डिफरेंस जो होगा उसको पाथ डिफरेंस कहेंगे। और पाथ डिफरेंस को हम लोग डेल्टा एक्स भी रिप्रेजेंट करते हैं और उसका वैल्यू लेमडा के टर्म में आता है। अब दोनों के बीच रिलेशन ये याद रखना पड़ेगा, ये रिलेशनशिप आपको याद रखना पड़ेगा। और ये यदि आप जानना चाहते हैं तो कैसे आया, तो हम लोग जो फाई को लिखते हैं उसको डिफ्रेंशिएट करेंगे तो ये फॉर्म आएगा। जैसे एक एग्जाम्पल दे रहे हैं, मान लो आपने एक वेव को लिखा A sine omega t minus k x, एक वेव के प्रोपेगेशन कांस्टेंट है एक्स डायरेक्शन ऑफ प्रोपेगेशन, और के को प्रोपेगेशन कांस्टेंट या एंगुलर वेव नंबर भी कहते हैं। तो जब आप इसको डिफ्रेंशिएट करोगे यहां पर dy by D x मान लो, या सिंपली हम फेस की बात कर रहे थे, फेस से ही आ जाओ, फेस हम लोग लिखते हैं मान लो omega t minus k x, अब इसको हम x के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कर दें तो ये क्या आएगा, माइनस के, विद इन मॉडुलस लिख रहे हैं कि एंगुलर वेव नंबर है, पॉजिटिव क्वांटिटी लेते हैं। तो delta phi is equal to K का वैल्यू क्या होता है, two pi by lambda into delta x. तो फेज डिफरेंस और path difference, path difference delta x कहलाएगा। तो यहां पर ये डेल्टा फाई बन गया phase difference is equal to two pi by lambda, और डेल्टा एक्स को कहते हैं पाथ डिफरेंस। तो ये रिजल्ट याद रखना, इसको नोट कर लो, relationship between phase difference and path difference अपने नोट्स में ऐड कर लोगे। हो गया। तो फेज डिफरेंस और पाथ डिफरेंस में ये रिलेशन आ गया। चलो अब आ जाओ, इसी तरह से फाई को यदि हम रिप्रेजेंट करेंगे या फाई को डिफरेंशिएट करेंगे टाइम के रेस्पेक्ट में तो टाइम डिफरेंस आ जाएगा। तो ये तो रिजल्ट आ गया, इसी तरह से टाइम डिफरेंस आ जाएगा। तो टाइम डिफरेंस क्या आ गया, delta T is equal to T pi two pi into delta phi. वो भी कैसे, बिल्कुल सेम तरीका, फाई का वैल्यू लिख दिया ओमेगा टी माइनस के एक्स। अब इसको डिफ्रेंशिएट करो विद रेस्पेक्ट टू टाइम, तो ये ओमेगा आया। इसका मतलब delta phi is equal to omega into delta T, और इसको नाम दे दिया phase difference is equal to omega होता है टू पाई बाई टी, और डेल्टा टी को हम लोग नाम दे देंगे टाइम डिफरेंस।
आ गया समझ में? इसको भी नोट कर लो। तो ये सारा टर्मोलॉजी आपने सीख लिया। अब हम लोग डिस्प्लेसमेंट को इक्वेशन यूज करके resultant displacement, resultant intensity, resultant amplitude ये सब फॉर्म करेंगे। हो गया? इरेज करें। तो यहाँ पर रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड एंड इंटेंसिटी, तो हमने मान लो कि दो वेव लिया, एक wave y1 is equal to A one sine omega t और दूसरा वेव लिया y2 is equal to A two sine omega t plus phi. अब यहाँ पर प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन क्या कहता है? प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन कहता है कि रिजल्टेंट डिस्प्लेसमेंट जो होगा इन दोनों का सम, तो y1 is equal, y is equal to y1 plus y2। तो यहाँ पर ये A1 sine omega t, y2 की जगह पर A2 sine omega t plus phi, A1 sine omega t, A2 sine A plus B को आप ब्रेक कर देंगे तो यहाँ पर आ जाएगा sine A cos B plus cos A sine B. ठीक, A one sine omega t plus A two sine omega t cos phi plus A two cos omega t into sine phi.
अब यहाँ पर इस फर्स्ट दो टर्म में साइन ओमेगा टी कॉमन ले लेंगे, तो ये बन जाएगा A one plus A two cos phi into sine omega t, A two sine phi into cos omega t. अब इसका मैथमेटिकल रिजल्ट निकालने के लिए इस टर्म को कुछ एज्यूम कर लेंगे, इसको कुछ एज्यूम कर लेंगे। तो यहाँ पर हम ये एज्यूम कर लें कि A one plus A two cos phi is equal to A cos theta, और ए टू साइन फाई को ए साइन थीटा लिख दें। तो यहाँ y is equal to ये बन गया, देखो A sine omega t cos theta. Second term बन गया A cos omega t into sine theta. इसमें से ए कॉमन ले लिया तो ये sine omega t cos theta plus cos omega t into sine theta. तो ये finally sine A plus B का फॉर्म दे दिया। इसका मतलब जो हम लोगों ने इस टर्म को एज्यूम किया था, इसका नेमिंग करते ये इक्वेशन वन और ये इक्वेशन टू। तो इसका मतलब यहाँ जो हम लोगों ने रिजल्ट निकाला ये, ये रिप्रेजेंट कर रहा है कि जो मैथमेटिकल एनालिसिस हम लोगों ने किया तो हम लेकर के चले थे हार्मोनिक फंक्शन, तो रिजल्ट भी हमारा हार्मोनिक ही आया। और फिर ये दोनों जो हम लोगों ने एज्यूम किया ये इंडिविजुअल एम्पलीट्यूड है और ये रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड को रिप्रेजेंट करेगा। और फिर इसका हम लोग मैथमेटिकल एनालिसिस करके रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड और इंटेंसिटी निकालेंगे। तो पहले इतना नोट करो, फिर आगे हम लोग बढ़ते हैं।
हो गया? तो इक्वेशन वन और टू इसको हम लोग स्क्वायर करके ऐड करेंगे। हो गया? चलो इसको इरेज कर रहे हैं। तो यहाँ पे हमारा इक्वेशन वन था A cos theta is equal to A one plus A two cos phi. A sine theta क्या था देखो, ए टू साइन फाई। तो ये हमारा इक्वेशन वन था और इक्वेशन टू। तो हमने कहा कि इन दोनों को हम लोग स्क्वायर करके ऐड करेंगे। तो वन का स्क्वायर करेंगे, टू का स्क्वायर करके ऐड कर देंगे। तो लेफ्ट हैंड साइड में बन जाएगा ए कॉस थीटा का whole square A sine theta का whole square. Right hand side में A one plus A two cos phi का होल स्क्वायर और फिर ए टू साइन फाई का whole square. Left hand side में A square cos square theta plus sine square theta, मतलब ए स्क्वायर कॉमन ले लिया तो ये सिंपल ए स्क्वायर बचा। इस वाले में A one square A two square plus two A one A two cos phi, ये बन गया A two square sine square phi. Sorry, यहां पर A two square cos square phi होगा, हाँ वो बाय मिस्टेक लिखा गया। Two A one A two cos phi plus A two square sine square phi, इस दोनों टर्म में ए टू स्क्वायर कॉमन हो गया, तो ये A one square plus A two square plus two A one A two cos phi, ये रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड आ गया। तो रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड का ये फॉर्मूला बन गया A one square plus A two square plus two A one A two cos phi. ये हमारा रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड बन गया। अब इसको हम लोग इंटेंसिटी के टर्म में भी लिख सकते हैं। ऑलरेडी हम लोगों ने पढ़ रखा है कि intensity directly proportional to square of the amplitude. इसका मतलब यदि मान लो हमने एम्पलीट्यूड इंडिविजुअल ए वन लिया तो उससे रिलेटेड इंटेंसिटी I one है। इसी तरह से ए टू एम्पलीट्यूड लिया तो उससे रिलेटेड इंटेंसिटी को आई टू लिखा। इसका मतलब यहां पर ए स्क्वायर को हम आई लिख सकते हैं, यहां ए वन स्क्वायर को हम I one लिख सकते हैं, यहां ए टू स्क्वायर को आई टू लिख सकते हैं। तो फाइनली ये I is equal to क्या बन जाएगा, I one plus I two. तो जब हम यहां पर I one directly proportional to A one square लिखेंगे, तो यदि हम ए वन यहां लिखेंगे तो ये रूट I one हो जाएगा।
तो ये वाला टर्म जो हमारा है ए वन की जगह पर ये रूट ए वन हो जाएगा और ये रूट ए टू। तो इंटेंसिटी का फॉर्मूला हमारा बन जाएगा इस फॉर्म में I one plus I two plus two root I one I two cos phi. आया समझ में? तो इंटेंसिटी भी मिल गया और रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड भी मिल गया। अब इसमें डिसाइडिंग फैक्टर क्या हो गया? फाई। फाई का वैल्यू पॉजिटिव नेगेटिव उस पर डिपेंड करेगा एम्पलीट्यूड पॉजिटिव नेगेटिव या मैक्सिमम और मिनिमम। यहां तक नोट कर लो।
हो गया। तो यहाँ पर फाइव पर डिपेंड करेगा, तो एक कंडीशन हम लोग ले लेंगे फाइव मैक्सिमम, तो उससे मैक्सिमम एम्पलीट्यूड मिलेगा, मैक्सिमम इंटेंसिटी मिलेगा। चलो अब आ जाए हम लोग रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड का फॉर्मूला और उसका यूज करेंगे। तो यहाँ पर या इसी को ए के फॉर्म में ही लिखते हैं, तो ये ए वन स्क्वायर है, A two square plus two A one A two cos phi. Intensity है I one plus I two plus two root I one I two cos phi. अब यहाँ मैक्सिमम दोनों के लिए मैक्सिमम इंटेंसिटी और minimum intensity, maximum amplitude minimum दोनों के लिए हम लोग लिख रहे हैं। तो मैक्सिमम के लिए कॉस फाई का मैक्सिमम वैल्यू, तो क्या बन जाएगा कॉस फाई का मैक्सिमम वैल्यू, किस फॉर्म में आएगा, जीरो, ठीक, 360 डिग्री। इसका मतलब कॉस फाई बन जाएगा कॉस टू एन पाई बनेगा, बोलो यस नो। अब यहाँ पर फाई का वैल्यू क्या बन गया, टू एन पाई मैक्सिमम। अब एम्पलीट्यूड मैक्सिमम क्या बना, कॉस फाई मतलब वन, तो यहाँ पर ए मैक्सिमम क्या बन गया, A one square plus A two square plus two A one A two. तो फाइनली क्या बन जाएगा ये A one plus A two, क्योंकि A one plus A two का होल स्क्वायर रूट हट गया, तो maximum amplitude sum of the individual amplitude. इसी तरह से इंटेंसिटी आ जाओ मैक्सिमम, डालो वैल्यू, ये वन हो गया, तो ये I one plus I two plus two root I one I two, क्या बन गया ये root I one plus root I two का होल स्क्वायर होगा।
तो ये मैक्सिमम हो गया। चलो नोट कर लो। हो गया। अब आ जाओ मिनिमम। मिनिमम के लिए बताओ क्या कंडीशन आ जाएगा। कॉस फाई का वैल्यू माइनस वन, तो माइनस वन क्या बन गया बोलो? माइनस वन होगा ना। माइनस वन कौन से फैक्टर में आएगा? पाई। इसका मतलब क्या हो जाएगा? वन पाई, थ्री पाई इस फॉर्म में। तो क्या लिखोगे उसको? Cos two n minus one into pi. यहां पर n का वैल्यू क्या है? Zero, one, two, three and so on. यहां पर n का वैल्यू क्या होगा? One, two, three and so on. तो देखो वन डालोगे तो क्या आ गया? कॉस पाई। टू डालोगे तो थ्री पाई। अब यहां पर मिनिमम एम्पलीट्यूड क्या बन गया? A one minus A two. और मिनिमम इंटेंसिटी क्या बन गया? Root I one minus root I two का होल स्क्वायर। आ गया समझ में? अब जब मैक्सिमम एम्पलीट्यूड और इंटेंसिटी होता है तो हम लोगों ने पढ़ा था कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस मिलता है।
तो कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस में पाथ डिफरेंस क्या होगा? तो मैक्सिमम के लिए फ़ेज़ डिफरेंस मिला हमको टू एन पाई, और अभी बताया फ़ेज़ डिफरेंस और पाथ डिफरेंस में रिलेशन, तो डेल्टा फाई की जगह पर टू एन पाई डाल दो इनटू डेल्टा एक्स, तो टू पाई टू पाई कट गया, क्या बन गया ये delta x n lambda, one lambda, two lambda, three lambda पर जाकर के कंस्ट्रक्टिव बनेगा। एन का वैल्यू देखो कहां से, जीरो वन टू थ्री, इसलिए ब्राइट कहां बना था Young's double slit एक्सपेरिमेंट में, सेंटर पे, क्योंकि एन का वैल्यू जीरो था। इसी तरह से डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस, डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस में आ जाओ, सेम रिलेशन लिखेंगे डेल्टा फाई की जगह पर two n minus one into pi is equal to two pi by lambda into delta x. बताओ डेल्टा एक्स कितना आ गया, two n minus one lambda by two. N का वैल्यू वन डालेंगे तो लेमडा बाई टू पर मिलेगा डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस, जो कि डार्क फ्रिंज मिला था हम लोगों को। आ गए समझ में क्लियरली? यहां तक नोट कीजिए आज की क्लास में, कल यहीं से हम लोग कंटिन्यू करेंगे नेक्स्ट क्लास में।